ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਹੜੀ ਦੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਲੋਹੜੀ। ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ, ਯੂਪੀ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕੀ ਇਹਨੂੰ। ਪੂਰੇ ਨਾਰਥ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਲੋਹੜੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। लोहड़ी का त्यौहार ਰਲ ਮਿਲ ਕਰਕੇ ਚੱਲਣ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ। ਲੋਹੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਫਸਲ ਨੂੰ ਮਿਲ ਬਾਂਟ ਕੇ ਖਾਣ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ। ਲੋਹੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਐਨਰਜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਤੇ ਲੋਹੜੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਕਦਰਦਾਨ ਹੋਣ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ है। बहुत कुछ हम देखते हैं, एक अगर बुरा आदमी भी अच्छा काम करता है तो उसकी सारी बुराइयों पे पर्दा पड़ सकता है। ठीक ऐसे ही जैसे अच्छा आदमी भी एक बुरा काम कर दे तो उसकी अच्छाइयों में पर्दा पड़ जाता है। लोहड़ी पर बचपन से मैंने देखा कि दुल्ला भट्टी की बातें होती हैं। सहयोग का त्यौहार इसलिए कि हम लोग अहंकार नहीं पालते कि भाई मैं सब कुछ कर सकता हूँ। नहीं, गली गली में लोहड़ियाँ जलाई जाती हैं। किसी की शादी की सालगिरह हो, किसी के बालक का जन्म हो, किसी ने कोई संपत्ति खरीदी हो, पहली लोहड़ी बड़े उत्साह से मनाते हैं। और उसमें भी अब तो उतना नहीं रहा क्योंकि लोग टूट रहे हैं, समाज टूट रहा है, जो चिंता का विषय है। समाज जुड़ता था कैसे कि छोटी छोटी बेटियां आती थी इकट्ठी होकर के, हुल्ले निमाई हुल्ले, दो बेरी पत्थर झूले, तो झूल पिया खजूरा खजूरा सड़िया मेवा, इस कुड़ी दे घरों मंगेवा, इस कुड़ी दी वोटी छोटी, वो कर पता नहीं कितना गाते। और फिर सानू दियो लोहड़ी, लोहड़ी मांगते उसे। सुंदर मुंदरिए हो तेरा की बेचारा हो, दुल्ला भट्टी आला हो, दुल्ले धी भी आई हो, शेर शक्कर पाई हो, कुड़ी दा सालू पाटा हो, कुड़ी नू मां मरेसी, चाचा गाली देसी, चाचा चोरी कुट्टी हो, जिम्मीदारा लुट्टी हो, खूब गाते थे। और फिर लोहड़ी दो। लोहड़ी में यानी समझो जैसे यज्ञ है ना, यज्ञ अकेले नहीं होता है कभी, यज्ञ हमेशा सामूहिक होता है और सबके लिए होता है। तो यज्ञ का बहुत सुंदर रूप लोहड़ी है। गर्मी से हम बाहर निकले हैं, सर्दी से बाहर निकले हैं, गली गली में अलाव जल रहे हैं और जो फसल है इक्षु रस और यानी गन्ने का रस, ईख बोलते हैं इक्षु, और तिल मक्की, इससे जुड़ा हुआ है पर्व है। ये फसल आई है तो सब लोग बांट करके, मिल बांट करके उसका सेवन कर रहे हैं। और उसको विधान है कि हम यज्ञाग्नि को भेंट करने के बाद फिर सब लोग उसको मिल बांट करके खाएं, यज्ञ में आहुति उसकी दी जाए। लोहड़ी की अग्नि को बड़ा पवित्र मानते हैं। अब बहुत से लोग इसको कैंप फायर के रूप में देखने लगे, अनजाने में, असभ्यता में, अशिष्टता में, और वो उसके किनारे खड़े होकर के मूंगफली खा खा कर छीले उस अग्नि, छीले को उस अग्नि में डालते रहते हैं। अच्छी बात नहीं है। जानना चाहिए कि इसकी इसका स्वरूप क्या है। इसलिए मैं आज आपसे चर्चा कर रहा हूँ। सोचो कि पूरे भारत में हर गली में जब लोहड़ी का त्यौहार के रूप में यज्ञ हम मनाएं, इदम अग्नये इदं नमम, इदम सोमाय इदं नमम, ये करके इदम प्रजापतये इदं नमम, ये प्रजा पालन करने वाले के नाम के लिए हम आहुति देते हैं। और कुछ नहीं तो गायत्री मंत्र से, और कोई मंत्र नहीं आता है कुछ ही भगवान सबका भला करे और तो उस नाम से जो है हम ग्रास दे दें। अग्नि को जो भेंट हो गया वो कई गुना होकर के बढ़ता ही नहीं, सब तक पहुंचता है और आप तक बहुत गुना, कई गुना होकर के लौट करके आता है। सहस्त्र गुणम उत्सृष्टुम आदत्ते ही रसम रवि। हम जैसे सूर्य को एक लोटा जल देते हैं, अर्घ देते हैं, तो कई गुना करके हमको वापस देता है। ऐसे यज्ञाग्नि में जो हम घृत की आहुति देंगे, तिल की आहुति देंगे, तिल तो क्योंकि तेल का ही अन्न है ना, तेल निकलता है उससे, तो जब वो आहुतियाँ देंगे तो उस आहुति से प्रदूषण तो ख़त्म होगा ही सोना, कोहरा भी ख़त्म होगा, गर्मी आएगी और साथ साथ जो पुष्टि है वो पूरे समाज में बटेगी। आप यज्ञ के पुण्य लाभ के भागी हो जाएंगे। तो इस तरह से हम लोहड़ी को मनाएं। और जब ये लोहड़ी मनाई जाती है, मैंने कहा कि एक सौहार्द भी बढ़ता है, सह अस्तित्व बढ़ता है और आपस में एक संवाद पैदा होता है। क्योंकि रिश्ते अगर निभाने हैं, चाहे वो परिवार के हों चाहे वो समाज के हों, तो आपस में संवाद सबसे बड़ी चीज़ है। लोहड़ी का पर्व दक्षिण भारत में पोंगल के रूप में मनाया जा रहा है। इधर उत्तर पूर्व के क्षेत्र में अगर चले जाएं तो वहाँ पर ये बिहू के रूप में मनाया जा रहा है। मकर संक्रांति के रूप में भी पूरे विश्व में मनाया जा रहा है। तो ये एक दिन का पर्व नहीं है, कई दिन पर्व चलेगा। लोहड़ी को उसी सदाशयता के साथ हम मनाएं। और मैंने कहा ना कि एक बुराई जैसे अच्छे व्यक्ति को ले डूबती है, ऐसे ही एक बहुत बड़ी अच्छाई किसी बहुत बुरे आदमी के साथ उसका उद्धार कर देती है। ऐसा सुना जाता था कि दुल्ला भट्टी नाम का कोई डाकू था और उसका कार्य यही था कि वो जिन लोगों के पास गलत पैसा था, शोषण का पैसा था, उनसे वो धन संपत्ति लेकर के और गरीब कन्याओं का विवाह करने में वो सारा उसको खर्च करता था। हम साधारण रूप में ऐसे लोग को कहेंगे भाई वो तो डकैत था, डाकू था, लेकिन उसने मतलब डाकू का भी काम किया तो उसके बाद उसका किया क्या, तो उसकी जो नेक नीयत थी उसने समाज में उसको प्रतिष्ठा दिला दी। और वो ये कहा जाता था कि तेरा कौन बेचारा, लड़कियाँ कहती थी भाई तेरा कौन करने वाला है, तो कहे दुल्ला भट्टी, कि दुल्ला भट्टी जो है वो आके मेरी मदद करेगा। ये उस आदमी ने प्रतिष्ठा पाई। मुझे जब ये सुनता हूँ तो मुझे चंद्रशेखर आज़ाद का ध्यान आ जाता है और सोचता हूँ कि जब काकोरी कांड हुआ, कहने को तो उन्होंने डाका डाला था, सहारनपुर से इलाहाबाद जाने वाली टेन डाउन पैसेंजर ट्रेन में डकैती हुई। अशफाकुल्ला खां, राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, चंद्रशेखर आज़ाद और चौदह आदमी थे। उन लोगों ने सरकारी खजाने को, सरकारी खजाना का मतलब अंग्रेज़ लूट करके ले जा रहे थे। हमारी सरकार के जो है वो हमारे हित की सोचती है। आज हमारी सरकार का खजाना हमारा खजाना है, उसको लोक हित में हम लोग खर्च कर रहे हैं, लेकिन वो लोग हमारा धन लूट करके अपने तिजोरियाँ भरते थे। तो क्रांति के लिए पैसा चाहिए था, तो इन लोगों ने टेन डाउन पैसेंजर ट्रेन में जो सरकारी खजाना जा रहा था उसको लखनऊ से कुछ समय देर पहले काकोरी स्टेशन आता है, वहाँ पर उसको ट्रेन को रोक करके वो लूटा और उसको देश की क्रांति को आगे बढ़ाने में चलाया। और उसका परिणाम ये हुआ कि हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हो पाए, क्योंकि जीवन की भी आहुति चाहिए थी, धन की भी आहुति चाहिए थी, आंदोलन चाहिए था, वो हुआ। तो ऐसे ही उस ज़माने में दुल्ला भट्टी जैसे व्यक्ति ने डाकू डाकू होने होते हुए भी उसने अपने जीवन को मानवता के प्रति समर्पित किया और अपने आप तो वो बदला सो बदला, उसने समाज को भी बदल दिया। हम इन सब चीज़ों से, इन सब घटनाओं से बहुत कुछ सीख सकते हैं। कोई क्या कहेगा ये सोचने की ज़रूरत नहीं है, मेरी अंतरात्मा क्या कहेगी ये सोचने की ज़रूरत है। तो हम लोग इन पर्वों में बैठ कर के मनन करें। पहली चीज़ कि लोहड़ी के माध्यम से हमारा संवाद हो, लोहड़ी के माध्यम से हम अपनी यज्ञीय परंपरा को आगे बढ़ाएं, लोहड़ी के माध्यम से हम एक दूसरे को बांट करके खाने की आदत डालें कि कोई सी घर में बरकत की कमी ना रह जाए। कोरोना ने भी तो हमें सिखाया कि हम लोग किसी को भूखा नहीं मरने देंगे। तो बस ऐसी आपदा हर युग में आती रही है और समाज मिलकर के खड़ा होता रहा है। तो सह अस्तित्व का त्यौहार, फसल को एंजॉय करने का, आनंद लेने का त्यौहार, परमात्मा के प्रति समर्पण भाव से जीने का त्यौहार, और सबसे बड़ी बात है कि प्रकृति के नियमों का आदर करने का त्यौहार है लोहड़ी। आप सबको लोहड़ी दियाँ बहुत बहुत बधाइयाँ, लख लख बधाइयाँ।